Hey guys, welcome to another video of Learn English Hub. Guys, आज हम इस वीडियो में देखेंगे 50 ऐसे इंग्लिश वर्ड जिसके अंत में वाई लगा हो, यानी कि वो शब्द वाई से एंड होता हो। तो इस तरह के शब्द को जानना इसलिए भी ज़रूरी है कि अगर आप किसी से अंताक्षरी वगैरह खेल रहे हो इंग्लिश में, तो आप ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करके आप खुद वो अंताक्षरी बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसानी से जीत सकते हो। तो वीडियो में बने रहे, इन 50 इंग्लिश वर्ड को याद जरूर कर ले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला सबसे जो है बाय, बी वाई बाय, जिसका मतलब होता है द्वारा। नेक्स्ट है एम वाई माई, माई का मतलब होता है मेरा। नेक्स्ट है any, A N Y, any, any का मतलब होता है कोई भी। उसके बाद है bay, B A Y, bay, bay का मतलब होता है रास्ता। नेक्स्ट है B U Y, buy, buy का मतलब होता है खरीदना। उसके बाद है B O Y, boy, boy का मतलब होता है लड़का। नेक्स्ट है C R Y, cry, cry का मतलब होता है रोना। नेक्स्ट है D A Y, day, day का मतलब होता है दिन। नेक्स्ट है D R Y, dry, dry का मतलब होता है सूखा। नेक्स्ट है fly, F L Y, fly, fly का मतलब होता है उड़ना। नेक्स्ट है fry, F R Y, fry, fry का मतलब होता है भूंजना। नेक्स्ट है gay, G A Y, gay, gay का मतलब होता है समलैंगिक। नेक्स्ट है guy, G U Y, guy, guy का मतलब होता है लड़का। नेक्स्ट है एच ई वाई, हे, हे का मतलब होता है हे। हम जब भी किसी से बोलते हैं ना है, तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे एच ई वाई, हे। नेक्स्ट है joy, J O Y, joy, joy का मतलब होता है खुशियाँ। नेक्स्ट है May, M A Y, May, May का मतलब होता है मई महीना। नेक्स्ट है pay, P A Y, pay, pay का मतलब होता है दाम चुकाना। नेक्स्ट है ray, R A Y, ray, ray का मतलब होता है किरण। नेक्स्ट है से, एस ए वाई, से, से का मतलब होता है कहना। फिर है shy, S H Y, shy, shy का मतलब होता है शर्मीला। नेक्स्ट है स्काई, एस के वाई, स्काई, इसका मतलब होता है आसमान। उसके बाद है spy, S P Y, spy, spy का मतलब होता है जासूस।
नेक्स्ट है try, T R Y try, try का मतलब होता है कोशिश। नेक्स्ट है way, W A Y way का मतलब होता है रास्ता। उसके बाद है why, W H Y, why का मतलब होता है क्यों। नेक्स्ट है toy, T O Y toy, toy का मतलब होता है खिलौना। फिर है army, A R M Y army, army का मतलब होता है सेना। उसके बाद है away, A W A Y away, away का मतलब होता है दूर। नेक्स्ट है baby, B A B Y baby, baby का मतलब होता है बच्चा। नेक्स्ट है body, B O D Y body, body का मतलब होता है शरीर। नेक्स्ट है bury, B U R Y bury, bury का मतलब होता है दफनाना। नेक्स्ट है बीजी, बीजी का मतलब होता है व्यस्त। नेक्स्ट है सिटी, सिटी का मतलब होता है शहर। नेक्स्ट है क्ले, क्ले का मतलब होता है मिट्टी। नेक्स्ट है कोजी, कोजी का मतलब होता है सुहावना। नेक्स्ट है कॉपी, कॉपी का मतलब होता है नकल करना। नेक्स्ट है डिनाई, डिनाई का मतलब होता है मना करना। नेक्स्ट है ड्यूटी, ड्यूटी का मतलब होता है काम क्रिया। नेक्स्ट है होली, होली का मतलब होता है नापाक। नेक्स्ट है इडली, इडली का मतलब होता है इडली। नेक्स्ट है लेडी, लेडी का मतलब होता है स्त्री। नेक्स्ट है ओके, ओके का मतलब होता है ओके। नेक्स्ट है pity, P I T Y pity, pity का मतलब होता है सड़ा हुआ। नेक्स्ट है they, T H E Y they, they का मतलब होता है वे लोग। नेक्स्ट है टाइनी, जिसका मतलब होता है बहुत ही छोटा। नेक्स्ट है ugly, U G L Y ugly, ugly का मतलब होता है गंदा सा। नेक्स्ट है very, V E R Y very, इसका मतलब होता है बहुत। तो दोस्तों ये थे पचास ऐसे इंग्लिश शब्द जो वाई से ख़त्म होते हैं। और दोस्तों ये जो पचास शब्द अगर आप सीख लेते हो, आप अपने मन में कंठस्थ कर लेते हो, तो आप अगर कहीं भी अंताक्षरी खेल रहे हो इंग्लिश वाली, तो आप हर हालत में जीतोगे, ये मेरी गारंटी है दोस्तों।